एक समय की बात है कि एक बेपारी गाव गाव टोपिया बेचने जाता था एक बार जब रंग पिरंगी टोपिया लेकर तूसरे गाव बेचने जा रहा था रस्ते में बहुत ठक गया उसने एक बरगत की पेड़ के नीचे बैठ कर राम करने का सोचा उसने टोकरी नीचे रख दी और वो गहरी नीव में सो गया जिस पेड़ के नीचे वैपारी सोया था उसी पर बहुत से बंदर रहते थे वैपारी के सोती ही मंदरों ने उसकी टोकरी पर हमला बोल दिया वो टोपियों को उठा लिया जब वेपारी की नीव खुली तो खाली टोकरी देखकर उसके होश उड़ गए, उसकी सारी टोपिया गाइब हो गई थी, फिर उसने उपर बंदरों को देखा तो उसे सब समझ आ गया, वेह बहुत परशान होकर कुछ सोचने लगा, सोचते होए वेह अपना सिर्ख उजलाने लगा, उसे ऐसा देखकर बंदर भी अपना सिर्ख उजलाने लगे, बंदरों को ऐसा करते देख, वेपारी को समझ आ गया कि मंदर उसकी वेकल उतार रहे हैं, फिर उसे एक तरकीव सूची, अब उसने अपने सर की टोपी को जमीन पर फेक दिया, बंदरों ने वेपारी की निकल उतारते हुए अपने सर की टोपीयों को भी जमीन पर फेक दिया, इसने जल्दी-जल्दी सारी टोपिया इकटी की और तरंद उन्हें बेचने के लिए दूसरे गाव की ओर चल दिया, तो हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है, हमें इस कहानी सीख मिलती है कि किसी भी परिस्तिती में हमें गबराना नहीं चाहिए, हमें हर हाल में समझदारी से काम लेना चाहिए.